om shanti. 22 February 2023 साकार मुरली। आज की मुरली के सार में खुशी की खुराक खिलाने वाले शिव बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम्हें ज्ञान का सकरीन मिली है। सकरीन की वो बूंद है मनमना भव। यही खुराक सबको खिलाते रहो। प्रश्न, सच्ची सच्ची खुश खराफत कौन सी है? तुम्हें सबकी कौन सी रूहानी खातरी करनी है? उत्तर, हर एक को बाप का परिचय देना, यही है सच्ची सच्ची खुश खराफत। तुम श्रीमत पर सबको खुशी की खुराक खिलाते रहो। बेहद के बाप द्वारा जीवन मुक्ति की खुराक जो तुम्हें मिली है, वो सबको देते चलो। अतीन्द्रिय सुख में रह सबको ज्ञान योग की फर्स्ट क्लास खुराक खिलाना, यही सबसे अच्छी रूहानी खातरी है। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, आत्मा भाई भाई को देखने का अभ्यास करना है। अपने को आत्मा समझ भाई भाई को ज्ञान देना है। महावीर बन इस फरमान को पालन करना है। नंबर दो, तुम्हें कोई उल्टी सुलटी बात बोले तो तुम चुप रहो। ताली दो हाथ से बजती है, एक ने मुख की ताली बजाई, दूसरा चुप कर दे तो वो आपे ही चुप हो जाएंगे। आज का वरदान, अमृत वेले के फाउंडेशन द्वारा सारे दिन की दिनचर्या को ठीक रखने वाले सहज पुरुषार्थी भव। विस्तार, जैसे ट्रेन को पटरी पर खड़ा कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली रास्ते पर चलती रहती है, ऐसे ही रोज अमृत वेले याद की लकीर पर खड़े हो जाओ। अमृत वेला ठीक है तो सारा दिन ठीक हो जाएगा। अमृत वेले का फाउंडेशन पक्का है तो सारा दिन स्वतः सहयोग मिलता रहेगा और पुरुषार्थ भी सहज हो जाएगा।
जो सदा बाप की याद और श्रीमत की लकीर के अंदर रहने वाली ऐसी सच्ची सीताएं हैं, उनके नस नस में एक राम की स्मृति की आवाज रहता है। स्लोगन, बाप की मदद को कैच करना है तो बुद्धि को एकाग्र कर लो। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते।